गोल्ड में आपका स्वागत। एक और ताकतवर दवा जिसको खरेटी के नाम से पुकारते हैं। खरेटी एक पौधा होता है और बहुत दवाओं के अंदर काम आता है। विशेष करके नपुंसकता, धातु क्षीणता और शारीरिक कमजोरी दूर करने के अलावा अन्य बीमारियों को भी दूर करने में इसका प्रयोग किया जाता है। शुक्र में है खरेटी का एक छोटा टुकड़ा लगभग पाँच छः इंच की जड़ को पीसकर पानी में घोटकर और छान कर सुबह खाली पेट पीने से कुछ ही दिनों में शुक्र धातु गाढ़ी हो जाती है और शुक्र में है होना बंद हो जाता है। अब मैं आपको खरेटी का पौधा दिखाता हूँ, शायद आपका देखा हुआ है। ये खूब होता है बारिश में। महिला और पुरुषों के गुप्त रोगों का काल है ये पौधा, मतलब इतना पावरफुल है। इसके सेवन की विधि, आज हम जिस पौधे की बात करने जा रहे हैं उसका नाम अतिबला या खरेटी कहते हैं। खरेटी देसी नाम है, अतिबला भी इसको कहते हैं। ये पौधा पौष्टिक गुणों से भरपूर होता है। आयुर्वेद में इसका सदियों से इस्तेमाल किया जाता है। महिलाओं और पुरुषों के गुप्त रोगों को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका प्रयोग नपुंसकता, धातु क्षीणता और शारीरिक कमजोरी दूर करने के अलावा अन्य बीमारियों को भी दूर करने में ये सक्षम हैं। शुक्र में है, शुक्र में का मतलब पेशाब के साथ में। खरेटी का एक टुकड़ा, ये मैं बता चुका, इसको छः इंच के टुकड़े को घोट करके और ठंडाई बना के दस बारह दिन सुबह सुबह अगर गाय के दूध से पी लें तो ये बीमारी ख़त्म हो जाती है। बहन बेटियों के सफ़ेद पानी जाता है तो लिकोरिया को दूर करने के लिए बेहतर उपाय है। इसके लिए खरेटी के बीजों का पाउडर को एक चम्मच की मात्रा में सुबह शाम शहद के साथ सेवन कराने से सफ़ेद पानी का जाना दूर हो जाता है। शारीरिक कमजोरी, खरेटी की जड़ का पाउडर सुबह शाम गुनगुने दूध के साथ सेवन करने और भोजन में दूध और चावल का खीर बनाकर खाने से शरीर का दुबलापन दूर होता है। इसके सेवन से शरीर की सातों धातुएँ पुष्ट और बलवान होती है तथा शरीर में बल, धातु, ओज की वृद्धि होती है। मूत्रातिसार। खरेटी के चाल और बीज को बराबर मात्रा में पीसकर एक चम्मच की मात्रा में घी और शक्कर के साथ सुबह शाम सेवन करने से वस्ती और मूत्र नलिका की उग्रता दूर होकर मूत्रा अतिसार दूर होता है। खूनी बवासीर जिनको होता है तो खरेंटी के पंचांग को मोटा मोटा कूट कर सुरक्षित रख लें। अब इसमें से एक चम्मच लेकर एक पानी में डालकर उबालें और जब चौथाई हिस्सा पानी रह जाए तो उतार के छान लें और ठंडा होने पर दूध मिलाकर पी जाएँ। ऐसा नियमित प्रयोग करने से बवासीर से खून का आना बंद हो जाता है। खूनी बवासीर अगर है वो ठीक हो जाता है। जिनके पेशाब से खून आता है, कई बार गर्मी की वजह से पेशाब में खून आने की समस्या हो जाती है, जिससे मूत्र नली में जलन, दर्द और सूजन आ जाती है। इसके लिए खरेंटी का काढ़ा बनाकर 40 एम एल सुबह शाम पीने से पेशाब का खून आना बंद हो जाता है। मसूड़ों में अगर सूजन है तो खरेटी के पत्तों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से मसूड़ों से आने वाला खून बंद हो जाता है। बहन बेटियों के मासिक धर्म, जिनको मासिक धर्म रुक जाता है या मासिक धर्म अनियमित हो जाता है, उनके लिए बहुत लाभदायक है। इसके लिए खरेटी, चीनी, मुलेठी, बड़ के अंकुर, नागकेशर और पीला फूल की कटेरी के जड़ की छाल को पीसकर पाउडर बना लें। इस पाउडर को एक चम्मच की मात्रा में सुबह शाम दूध के साथ लेने से रुका हुआ मासिक धर्म चालू हो जाता है और मासिक धर्म की अनियमितता भी दूर हो जाती है। संतान प्राप्ति के लिए जिसको कोई संतान नहीं है, वैसी महिला को माहवारी के बाद खरेंटी और नागकेसर को पीसकर दूध के साथ देने से पुत्र या पुत्री पैदा हो जाती है।
हम्म, देखिए, ये मैंने आज जो खरेटी का आपको बताया है तो ये शॉर्ट के अंदर बताया है। खरेटी वास्तव में एक बहुत अच्छी चीज़ है। कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, अतिबला लिख देते हैं तो देखते हैं ये क्या है। अतिबला खरेटी को ही कहते हैं और ये ज़्यादा महंगी नहीं है, इसका प्रयोग करें और सेक्स संबंधी जो भी आप फार्मूला बनाएं उसमें और जैसे चीज़ें छः चीज़ें पचास पचास ग्राम में, तो खरेटी भी उसमें पचास ग्राम डाल दें। ये सब तरह की कमज़ोरी को दूर करने में सक्षम है। दोस्तों, वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें।